हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम फिर से चर्चा करेंगे हमारे Formal Letter की। जैसे कि बच्चों आपको मालूम है लेटर सेक्शन जितने भी हैं वो राइटिंग स्किल के अंतर्गत आते हैं और आपके इंग्लिश के पेपर में ये एक ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो निश्चित ही पूछे जाते हैं, इसलिए इन्हें बच्चों बहुत अच्छे से तैयार करने की आवश्यकता होती है। तो बच्चों आज के वीडियो में हम Formal Letter के ऊपर ही डिस्कशन करने वाले हैं और Formal Letter में जो हम टॉपिक लेकर आए हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा malfunctioning of the government hospital. यानी कि बच्चों मेलफंक्शनिंग का मतलब होता है खराबी या किसी चीज़ का अच्छा ना होना। अब यहाँ पे क्या अच्छा नहीं है, यहाँ पे कुछ facilities हैं यानी कि सुविधाएँ जो सरकारी हॉस्पिटल में चिकित्सालयों में अच्छी नहीं है। तो इसके लिए ही हमें जो है बच्चों यहाँ पर लेटर तैयार करना है और ये लेटर किसको लिखना है और किस तरीके से लिखा जाएगा, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलो बच्चों इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इसे समझने से पहले हम क्वेश्चंस को रीड कर लेते हैं और क्वेश्चन को समझ लेते हैं ताकि हमें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए कि हमें अपने लेटर को किस प्रकार से लिखना है और किसे लिखना है। तो बच्चों यहाँ पे आपको सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं क्वेश्चन रीड कर रही हूँ। You are Nidhi Gupta living in Basant Nagar Katni. यानी कि आपको यहाँ पे मैंने फिर जैसे कि आपको बताया है जब भी क्वेश्चन में you are करके आता है तो आप इसी से समझ जाइए कि आपको क्वेश्चन में एक नाम सजेस्ट कर दिया गया है और आपको यही नेम आपने लेटर में यूज़ करना है, आप अदर नेम यूज़ नहीं करेंगे। तो यहाँ पे निधि गुप्ता दिया हुआ है, लिविंग इन बसंत नगर कटनी, आपको कटनी सिटी दिया हुआ है और बसंत नगर आपके एरिया का नाम दिया हुआ है, एमपी स्टेट दिया हुआ है। Write a letter to the collector. अब हमें जो पत्र लिखना है अपने जिले के कलेक्टर को लिखना है। यहाँ पे लिखा हुआ है write a letter to your district, यानी कि आपको कलेक्टर को तो लिखना है लेकिन कलेक्टर कहाँ का होगा, जो आपके जिले का होगा। यानी कि हम यदि कटनी के हैं तो हमारा जो कलेक्टर होगा वो हमें कटनी के कलेक्टर को ही लिखना है, ना कि अदर डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर को लिखना है। About the lack of, lack का मतलब होता है कमी, facilities मतलब होता है सुविधाएँ, यानी कि सुविधाओं की कमी है। और दूसरी चीज खराबी, किस चीज की खराबी है, किस चीज की मेलफंक्शनिंग है, malfunctioning of the government hospital, यानी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पे सुविधाओं की कमी भी है और वहाँ पे बहुत सी असुविधा हो रही है। और कहाँ पर हो रही है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। ऑफ योर एरिया, यानी कि हमारे क्षेत्र का जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पे जो भी सुविधाओं का अभाव है उसको लेकर हमें अपने ज़िले के कलेक्टर को अवगत कराना है, उन्हें इस समस्या से के बारे में अवगत कराना है। तो ये हमारा टॉपिक हो गया बच्चों। अब इसको कैसे तैयार करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन में किस प्रकार से हमने जो है लेटर के लिए एक बॉक्स बना रखा है। यहाँ पे ये कंपलसरी नहीं है, लेटर कभी भी बॉक्स के अंतर्गत नहीं लिखा जाता है, परंतु जो हमें विशेष ध्यान देने वाली बात है वो है हमारा फॉर्मेट। हमें अपने फॉर्मेट को बहुत ही अच्छे तरीके से डिज़ाइन करना है, बहुत ही अच्छी तरीके से बनाना है, और क्योंकि ये राइटिंग स्किल के अंतर्गत आने वाले टॉपिक है, इसलिए इस पर आपको राइटिंग पर विशेष ध्यान देना होगा। यदि अगर आपकी राइटिंग जरा सी भी ओवर राइटिंग होगी तो निश्चित आपके नंबर यहाँ पर माइनस होंगे। तो हमें प्रयास करना है कि हमारी राइटिंग किसी भी तरीके से बिगड़ने नहीं चाहिए। अब बच्चों, मैंने आपको फॉर्मेट बहुत अच्छे से समझ में आया, इसलिए मैंने यहाँ पे दो लाइंस जो है ड्रॉ कर रखी हैं और एक बॉक्स जैसा बना दिया। यहाँ पर हम ये सपोज करें कि this is just like our page, ये हमारा वो कॉपी का पेज हम सजेस्ट करें जिस पर हम अपनी एप्लीकेशन या लेटर या formal लेटर या कोई भी इनफॉर्मल लेटर को लिखने वाले हैं। तो हमें एक फॉर्मेट को अगर हमने इस तरीके से एक ओवरलुक दे दिया है तो इससे हमें ये आइडिया हो जाता है कि हमारे वर्ड पावर जो होगा वो किस प्रकार से दिखाई देगा, हमारे कॉपी पर जो हमारा आंसर जब हम लिख लेंगे तो उसका प्रेजेंटेशन कैसा होगा। तो बच्चों इसके लिए ही ये बनाया है, otherwise it is not necessary, ये कोई नेसेसरी नहीं है, ये कोई बॉन्ड नहीं होता। बस अगर हमारी राइटिंग अच्छी है और हमने एक वन साइडेड फॉर्मेट का बहुत प्रॉपर यूज़ किया है तो नो डाउट हमें बहुत अच्छे नंबर ही मिलते हैं। तो बच्चों जब हमने सारी डिटेल्स को निकाली, यहाँ पे हमने डिटेल्स पढ़ ली, अब हमने क्वेश्चन को तैयार करना है। तो यहाँ पर जो जो इन्फॉर्मेशन हमें क्वेश्चन में दी हुई है, क्वेश्चन को रीड करना इसीलिए जरूरी है because lot of information given in the question. तो we have to concentrate on the condition, what condition we have in our question. जो भी कंडीशन हमारे क्वेश्चन में दी गई है हमें उसको फोकस करना बहुत ज़रूरी है। तो हमने उसे रीड कर लिया है। अब जैसे कि हमें मालूम है कि हम बसंत नगर में रहने वाले, तो हमने पहले formal लेटर का हमेशा फॉर्मेट होता है कि हमें सबसे पहले जो सेंडर होगा उसका एड्रेस आएगा। अब यहाँ पे निधि गुप्ता का जो एड्रेस दिया हुआ है वो यहाँ पे बताया गया था कि वो कहाँ पे रहती है, बसंत नगर कटनी में। तो निधि गुप्ता का यहाँ पे प्रॉपर हमने एड्रेस आया। एड्रेस के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा दो लाइन यूज़ करें विथ डिस्ट्रिक्ट नेम, यानी उसमें आपका डिस्ट्रिक्ट नेम भी इंक्लूड हो और आपका एड्रेस भी इंक्लूड हो। ऐसी दो लाइन के अंतर्गत आपको जो है left hand top corner side पे एड्रेस लिख देना है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके जस्ट थर्ड लाइन पर हमने लिखी है डेट, यहाँ पे वो डेट आएगी जिस डेट पर हमने अपने लेटर को तैयार किया है। अब उसके बाद टू करके हमें जिसे लिखना है, जो हमारा रिसीवर है, हमारे रिसीवर में यदि हमें पोस्ट दी गई है, जी हाँ हमें पोस्ट दी गई है कलेक्टर की, तो हमने कलेक्टर लिखा है। अब वो कहाँ के कलेक्टर है, हमारे ही जिले के, तो हमारा जिले कटनी है, तो हमने डिस्ट्रिक्ट कटनी लिखा है, उसके बाद कटनी एमपी लिखा है। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट, हमारा सब्जेक्ट क्या है, malfunctioning of the government hospital या फिर lack of facilities in government hospital. हम इस प्रकार से, क्योंकि हमने यहाँ पे जो टॉपिक पढ़ा है हम उस टॉपिक पर ही पर ही अपनी क्या बनाएंगे, एप्लीकेशन तैयार, सॉरी लेटर तैयार करेंगे।
और एप्लीकेशन भी एक Formal लेटर का ही रूप होता है बच्चों, लेकिन यहाँ पे हमें लेटर लिखना है ना कि एप्लीकेशन। तो यहाँ पे हमने अपने लेटर का सब्जेक्ट बना रखा है। उसके बाद हमें यहाँ पे सैल्यूटेशन में सर या मैम या रिस्पेक्टेड सर भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद कॉमा, उसके बाद जब भी हमें किसी शिकायत के ऊपर अवगत कराना है या कोई समस्या के ऊपर ध्यान केंद्रित करवाना है तो हमारी लेटर की बिगनिंग कुछ इसी प्रकार से होगी। I would like to draw your kind attention, कि मैं आपका ध्यान जो है इस समस्या पर केंद्रित करना चाहता हूँ कि किस समस्या, कौन सी समस्या, to the lack of facilities and malfunctioning of the government hospital, यानी कि जो भी सुविधाओं का अभाव है और जो खराबी है जो सरकारी चिकित्सालय है उसकी। There is lack of doctors and nurses, जैसे कि आपको मालूम है यहाँ पे ये भी हमने बताया है कि भाई अगर हम किसी चीज़ की मेल फंक्शनिंग बता रहे हैं या लैक ऑफ facilities बता रहे हैं, अब लैक ऑफ facilities हम कहाँ की बता रहे हैं, government hospital की बता रहे हैं, तो हमें बताना भी पड़ेगा कि कौन कौन सी लैक ऑफ facilities हैं, कौन कौन सी सुविधाओं का वहाँ पे अभाव है जिनकी सुविधा ना होने के कारण वहाँ के जो पेशेंट्स हैं उस एरिया के उन्हें दिक्कत हो रही है। तो यहाँ पे lack of doctors and nurses, यानी कि जैसे कि हमने बताया कि नर्सेस प्रॉपर नहीं है, नर्सेस भी कम है, डॉक्टर भी कम है। The rooms are not clean properly, कमरों की जितने भी कमरे हैं वहाँ पे प्रॉपरली सफाई नहीं होती है। No facilities of x-ray machine, यानी कि एक्सरे की मशीन वहाँ पर नहीं है, कोई भी सुविधा नहीं है एक्सरे मशीन की। Medicine are not available at time, समय पर जितने भी जो पेशेंट्स हैं उन्हें समय पर मेडिसिन यानी कि दवाइयाँ उपलब्ध नहीं हो पाती हैं। तो ये सारी हमने कुछ इसकी खामियां बताई कि क्या-क्या कमी है, डॉक्टर नहीं है, नर्सेस नहीं है, facilities नहीं है, कोई मशीन नहीं है। आप एक्सरे के साथ सोनोग्राफी और, और अदर मशीन जो आपको याद हो, हम अपने हिसाब से अपना कंटेंट बना सकते हैं। यहाँ पे ये कंटेंट ज़रूरी नहीं है कि हम बिल्कुल एज it is जो हमने पढ़ा है, जो हमने समझा है, हम वही लिखें। यहाँ का कंटेंट हम अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, जो हमें खुद हमें समझ में आता है कि क्या-क्या चीज़ की कमी है तो हम वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट जो समझ में आ रहे हैं हमें उन्हें यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेडिसिन प्रॉपर नहीं है, समय पर कुछ नहीं मिलती हैं। I so I request you to take necessary action so that the people may get proper medicine medical facilities. तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप क्या करिए, इस मैटर पर ध्यान दीजिए। I request you कि टू टेक नेसेसरी एक्शन, कुछ इस पर कार्रवाई करिए, कोई उचित कार्रवाई करिए जिससे जो आम जनता है, जो आम लोग हैं या फिर जितने भी लोग उस क्षेत्र के हैं उन्हें जो है उचित चिकित्सा से संबंधित जो भी उनकी समस्या है वो उनके प्रॉपर जांच या प्रॉपर ट्रीटमेंट उनको मेडिकल से मेडिकल ट्रीटमेंट मिल सके। I shall be greatly obliged if you could look into the matter. मैं आपका बहुत ही आभारी रहूँगा, बहुत ही मैं आपका कृतज्ञ रहूँगा यदि आप इस मैटर पर क्या करते हैं, ध्यान देते हैं। इस मैटर को यदि इस मामले को आप देखते हैं तो हम आपके आभारी रहेंगे। ये इस तरीके से हमने लास्ट में एक लाइन लिखी है। तो ये बच्चों, जब भी हम किसी समस्या के ऊपर अवगत कराएँ तो स्टार्टिंग हमारी ऐसे ही होना चाहिए कि हम आपकी इस समस्या पर ध्यान केंद्रित कराना चाहते हैं। उसके बाद बीच पर हम अपनी समस्या को बताएँ, जो भी हमारी समस्या दिमाग में चल रही है, और लास्ट में हम उनसे रिक्वेस्ट करें कि हमें बहुत अच्छा लगेगा, हम आपके आभारी रहेंगे, हम आपके थैंकफुल रहेंगे। यदि आप इस समस्या पर, इस मैटर पर जितना जल्दी हो जाए उतना आप जो है लुक आफ्टर करें या ध्यान दें या अटेंशन पे करें। इस तरीके से हम कुछ लाइंस को रिमेंबर करके बहुत अच्छे से इसकी एंडिंग कर सकते हैं। अब लास्ट में बच्चों हमें देखना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें जो है लास्ट में हमें क्या लिखना है, thanking you and yours truly या ओबीडेंटली या फेथफुली, जो भी वर्ड आपको रिमेंबर हो आप वहाँ पर लिख सकते हैं। और उसके बाद निधि गुप्ता, निधि गुप्ता यहाँ पे हमने क्यों लिखा, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में भी दिया हुआ था निधि गुप्ता, इसलिए हमने भी यहाँ पे जो है निधि गुप्ता लिखा हुआ है। तो इसी प्रकार से बच्चों जब आपका पूरा ओवरऑल Formal Letter तैयार हो जाएगा तो उसका जो ओवरऑल व्यू होगा वो कुछ इसी प्रकार से होगा। इसी प्रकार से आपको वो जो है दिखना चाहिए आपकी कॉपी पर, उस पेज पर जिस पर आपने अपने Formal Letter को तैयार किया है। तो इन सब बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए। प्लस विशेष ध्यान देने वाली बात है, वन साइड फॉर्मेट को ही यूज़ करना है, वन साइड से स्टार्टिंग और वन साइड से ही उसकी एंडिंग। यदि आप लेटर कोई कंप्लेनिंग पर लिख रहे हैं तो उसका सब्जेक्ट आपको ज़रूर देना है। यदि वहाँ पे दोनों के एड्रेस दिए हुए हैं, रिसीवर का भी दिया हुआ है प्लस सेंडर का भी दिया हुआ है, तो हमें प्रॉपर उसका एड्रेस लिखना है। यदि वहाँ पर एड्रेस नहीं दिया, ओनली सिटी नेम दिया है, तो भी हमें दोनों सिटी नेम को भी मेंशन करना पड़ेगा। और अगर सिटी सेम है तो सेम मेंशन करेंगे, अगर डिफरेंट डिफरेंट दी हुई है तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट मेंशन भी करना पड़ेगा इस जगह पर। तो ऊपर वाले जगह पर सेंडर और उसके जस्ट नीचे हमारा रिसीवर, और then after हमें सब्जेक्ट पर कंसंट्रेट करना है, देन सैल्यूटेशन, उसके बाद मेन बॉडी और लास्ट में हमारा कॉम्प्लीमेंट्री क्लॉज। तो इन सब बातों को वन साइडेड यदि हम बहुत अच्छे से फॉलो करें, सारी कंडीशंस को फॉलो करें, तो नो डाउट हमारी बहुत अच्छा लेटर तैयार हो जाएगा। तो बच्चों ये था हमारा Formal Letter। इसी प्रकार से हमें Formal Letter को तैयार करना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टॉपिक पर जो हमने Formal Letter तैयार किया है वो आपको ज़रूर समझ में आया होगा। और ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा, अच्छे से समझ में आया होगा। यदि इसमें कोई दिक्कत है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अपने नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और भी इसी से रिलेटेड फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर से रिलेटेड और अन्य आपके स्टडी से रिलेटेड टॉपिक्स और वीडियोस अपलोड करती रहूँगी। तब तक के लिए इतना ही। Thank you.